प्यूजजज़ जी, मुझे कुछ किस्से याद हैं, कुछ वाक्य याद हैं, कुछ कॉमेंट्स याद हैं, जब आप विपक्ष में हुआ करते थे और ये कॉमेंट्स आते थे जब रुपय की कीमत बनाम डॉलर लुडख-Lुडख-LU-DK के नीचे आती थी तो आप बहुत से तीर चलाते थे उस समय की सरकार जो UPA सरकार थी आज आज आप क्या कहेंगे क्योंकि रुपया बहुत लुडग गया है पहली बात तो यह सपष्ट कर दूं कि रुपय की कीमत डॉलर के निजबत काम होई है लेकिन बाकी सभी लगबग करिंसी के सामने रुपय अप्रिशेट किया है चाहिए वो जैपनीज येन हो, यूरो हो, पाउंड हो तो एक चीज़ तो सपष्ट है कि पूरे अंतराष्ट्रे पठल पर सभी करिंसी डॉलर के सामने वीक हुई है भारत कम-कमजोर हुई है भारत in fact appreciate करी है बाकी सब economies के निस्पत तो पहली बात तो ये पहले की परिस्तिती और आज की परिस्तिती का एक बड़ा stark difference है दूसरी बात जो rate of depreciation पहले होता था वो बहुत ज़्यादा था क्योंकि भारत में महिंगाई की दर बहुत ज़्यादा थी हमारे पहले आठ वर्चों को अगर आप देखें तो CAGR रुपया का depreciation लगबग सवादो 2.4% के आसपास रहा जबके पहले साड़े 3.5% CAGR रुपया depreciate करता तो लगातार सुधर रही थी हमारी आर्थिक स्थिती और रुपय की कीमत comparatively ये एक 6-8 महिने में युद के कारण एक विशेश परिस्थिती रही COVID में हम सब जानते हैं कि US ने बहुत ज़्यादा डॉलर्स को economy में डाला था पहले 2 trillion डॉलर तो Obama administration ने डाले लगबक 1.9 trillion डॉलर नई सरकार ने डाले तो इतनी ज़्यादा liquidity थी के कभी ना कभी वो tightening करने की अवशक्ता पढ़नी थी जो आज के दिन वहा का federal reserve कर रहा है जिसके कारण dollar appreciate हुआ बाकी सब economies थोड़ी कमजोर हो रही है भारत relatively उसमें भी bright spot है compared to the other economies प्यूश जी इतना मुझा